जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, हर साल निर्जला एकादशी का व्रत ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की ekadashi तिथि को रखा जाता है। ये व्रत भगवान विष्णु जी को समर्पित है। दोस्तों, निर्जला एकादशी का व्रत सभी व्रतों में सर्वश्रेष्ठ और सबसे कठिन माना जाता है। इस व्रत में सूर्योदय से लेकर अगले दिन यानी द्वादशी के सूर्योदय तक बिना पानी के निर्जला उपवास करने का विधान है। तो आज हम आपको इस वीडियो में यही बताएंगे कि साल 2024 में निर्जला एकादशी का व्रत कब रखा जाएगा, व्रत रखने की सही तारीख क्या रहेगी और ekadashi तिथि कब शुरू होगी और कब समाप्त होगी। साथ ही हम आपको पूजा का शुभ मुहूर्त बताएंगे और निर्जला एकादशी के व्रत का पारण किस समय किया जाएगा, अर्थात आपको व्रत किस समय खोलना है, इसकी भी जानकारी दूंगी। साथ ही संपूर्ण पूजा विधि और व्रत नियम भी बताऊंगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, निर्जला एकादशी सबसे महत्वपूर्ण और लाभकारी ekadashi मानी गई है। इस दिन भगवान विष्णु जी की पूजा का विधान है। निर्जला एकादशी को 24 ekadashi में सबसे कठिन व्रत माना जाता है, जो कि ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की ekadashi तिथि को पड़ती है। दोस्तों, निर्जला एकादशी जैसा कि नाम से ही पता चलता है कि इस व्रत में पानी भी नहीं पिया जाता है, इसीलिए इसे nirjala ekadashi कहते हैं। अगर आप पूरे साल ekadashi नहीं कर पाते हैं तो आप निर्जला एकादशी के दिन निर्जल होकर अगर व्रत करते हैं तो इससे आपको साल भर की ekadashi का व्रत का फल प्राप्त हो जाता है। दोस्तों, इस ekadashi को भीमसेनी ekadashi या पांडव ekadashi के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, इस दिन जल से भरे कलश का दान करने से पापों से छुटकारा मिल जाता है। अगर आप साल भर की ekadashi करते हैं और गलती से किसी ekadashi में अन्न खा लेते हैं तो इस ekadashi का व्रत का पालन करने से अन्य एकादशियों का दोष समाप्त हो जाता है। दोस्तों, इस दिन निर्जल रहकर भगवान विष्णु की आराधना करनी चाहिए, क्योंकि ekadashi का दिन भगवान विष्णु जी को बेहद ही प्रिय होता है।
इसीलिए इस दिन निर्जल व्रत रहने से भगवान श्री हरि विष्णु जी आपके ऊपर विशेष कृपा बरसाते हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि साल 2024 में निर्जला एकादशी का व्रत कब रखा जाएगा। दोस्तों, ekadashi तिथि की शुरुआत 17 जून 2024 की प्रातःकाल चार बजकर तैंतालीस मिनट पर हो जाएगी और ekadashi तिथि की समाप्ति 18 जून 2024 की प्रातःकाल छः बजकर चौबीस मिनट पर होगी। तो उदया तिथि की मान्यता के अनुसार इस साल निर्जला एकादशी का व्रत 18 जून 2024 दिन मंगलवार को रखा जाएगा। और बात करें व्रत पारण के समय की, तो दोस्तों निर्जला एकादशी के व्रत का पारण 19 जून को सुबह पाँच बजकर चौबीस मिनट से लेकर सुबह सात बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। और पारण के दिन द्वादशी समाप्त होने का समय 19 जून को सुबह सात बजकर अट्ठाईस मिनट पर रहेगा। दोस्तों, निर्जला एकादशी के व्रत के नियम भी काफ़ी कठिन हैं। इस व्रत को करने से पहले आप निर्जला एकादशी नियमों के बारे में ज़रूर जान लें। आपको बता दें कि निर्जला एकादशी के दिन पानी पीना भी वर्जित माना जाता है, इसीलिए इस दिन किसी भी तरह के तरल पदार्थ का सेवन ना करें। साथ ही निर्जला एकादशी से एक दिन पहले किसी भी तामसिक भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए और द्वादशी में व्रत पारण करने के बाद ही भोजन ग्रहण कर सकते हैं। दोस्तों, निर्जला एकादशी के दिन पूर्णतः ब्रह्मचर्य का पालन करना अनिवार्य है। आपको बता दें, इसके अलावा ekadashi के दिन भूल कर भी चावल का सेवन नहीं करना चाहिए। अगला नियम है कि nirjala ekadashi के दिन तुलसी के पौधे को जल अर्पित नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस दिन तुलसी माता भी व्रत धारण करती हैं। और आपको ये भी याद होना चाहिए कि ekadashi के दिन कभी भी तुलसी के पत्ते नहीं तोड़े जाते। आप तुलसी एक दिन पहले ही तोड़ कर रख लें, इस बात का ध्यान रखें। दोस्तों, nirjala ekadashi के दिन घर में प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा जैसी चीज़ों का सेवन भी नहीं होना चाहिए। व्रत धारण करने वाले को इस दिन अपने मन को शांत रखना चाहिए। किसी भी तरह के लड़ाई झगड़े से दूर रहना चाहिए, बुरे विचारों से दूर रहना चाहिए। इसके अलावा ekadashi वाले दिन मसूर की दाल, मूली, बैंगन, प्याज, लहसुन, शलजम, गोभी और सेम का सेवन नहीं करना चाहिए। और जिन लोगों ने व्रत धारण किया है उन्हें इस दिन पलंग पर सोना भी नहीं चाहिए। इस दिन भूमि पर शयन करना चाहिए। इसके अलावा बता दूं कि ekadashi के दिन पान भी नहीं खाया जाता है।
दोस्तों, ekadashi के दिन घर में झाड़ू पोछा आदि नहीं करना चाहिए। इससे जो सूक्ष्म जीव होते हैं उनकी हत्या का दोष लगने का चांस रहता है, इसलिए आप इस दिन झाड़ू पोछा ना करें और ना ही इस दिन बाल और नाखून आदि काटने चाहिए। चलिए अब जान लेते हैं कि nirjala ekadashi की पूजा विधि क्या रहेगी। दोस्तों, व्रत धारण करने वाले को ekadashi के एक दिन पहले से ही सात्विक आहार ग्रहण करना चाहिए और पूर्णतः ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। साथ ही भगवान का स्मरण करते हुए भूमि शयन करना चाहिए। इसके बाद अगले दिन प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान आदि करने के बाद हो सके तो पीले रंग के वस्त्र धारण करें और फिर सूर्य देव को जल अर्पित करें। इसके बाद श्री हरि विष्णु की पूजा करके व्रत का संकल्प जरूर लें। आप सबसे पहले पूजा स्थल को गंगा जल छिड़क कर शुद्ध करें। फिर आप लकड़ी की चौकी लें, उस पर पीले रंग का वस्त्र बिछाकर भगवान विष्णु जी की प्रतिमा स्थापित कर दें। फिर उनकी विधिवत पूजा करें। जल, चंदन, कुमकुम, अक्षत आदि अर्पित करें। पीले फूल माला आदि चढ़ाएं। भोग में पीली मिठाई, पंचामृत आदि का भोग लगाएं। साथ में तुलसी दल शामिल अवश्य करें। अब आप वहीं बैठकर एक माला ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप अवश्य करें। इसके बाद nirjala ekadashi की व्रत कथा पढ़ें या सुनें। अब आप आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। दोस्तों, nirjala ekadashi के दिन रात्रि जागरण करना अनिवार्य होता है। आप भजन कीर्तन करके रात्रि जागरण करें और ध्यान रखें कि इस व्रत में अन्न और फलाहार का भी त्याग करना होता है। अगले दिन यानी द्वादशी को स्नान आदि करने के बाद श्री हरि विष्णु की पूजा करने के बाद किसी ब्राह्मण को दान दक्षिणा करने के बाद ही आप अपना व्रत खोल सकते हैं। इसी के बाद आप अपने व्रत का पारण करेंगे, तभी आप अन्न और जल ग्रहण कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।